इसका को लिया कि चाइना से अमेरिका का जो संबंध है ना, वो हमेशा से बड़ा टफ है। अभी जो अमेरिका का राष्ट्रपति, क्या नाम है उसका, डोनाल्ड ट्रंप। तो डोनाल्ड ट्रंप ने जो हरकतें की या चीन ने भी जो हरकतें की, उससे लग रहा था कि फिर कुछ मामला बिगड़ेगा। चीन को लेकर सारी श्वेत दुनिया डरती है। एक कंसेप्ट कहीं अगर आप पढ़ें तो उसको देखिएगा, येलो पेरिल एक कंसेप्ट है। टेरर भी कह देते हैं, लेकिन जो प्रसिद्ध है वो तो येलो पेरिल है। पेरिल का मतलब खौफ, भय। दुनिया में तीन नस्लें मूल रूप से मानी जाती हैं, एक काली है, एक पीली है, एक सफेद है। सफेद यानी कोकेशॉइड, जो अमेरिका में, पश्चिमी यूरोप में, ऑस्ट्रेलिया में ये सब लोग हैं। सफेद, लंबे, पतले, लंबे हाथ, लंबे जबड़े, ये वाले, जिनके सौंदर्य को आजकल दुनिया में सौंदर्य माना जाता है। जैसी फिगर उनकी होती है उसको आजकल बोलते हैं कि वैसा ही देह का ढांचा होना चाहिए, क्योंकि उनके पास ताकत है। जिसके पास शब्द कोकेशॉइड, तीन नस्लें हैं, इनको बोलते हैं कोकेशॉइड। दूसरा होता है मंगोलॉइड और तीसरा है निग्रोइड। तीन नस्लें हैं। कोकेशॉइड वाइट्स हैं, और ये मामला बायोलॉजिकल भी होता है। नस्ल जो है बायोलॉजिकल भी है डिस्क्रिमिनेशन। जाति धर्म बायोलॉजिकल नहीं होते हैं, किंतु नस्ल में बायोलॉजिकल एलिमेंट भी होता है। तो सफेद, लंबे, पतले, लंबे जबड़े, लंबे हाथ, इस तरह के लोग कोकेशॉइड हैं। मंगोल कौन है? जिनकी त्वचा पीली है, छोटे हैं, आंखें भिची हुई हैं, मूछ दाढ़ी कम है पुरुषों को, वो मंगोलॉइड नस्ल है। जो भारत में थोड़ा सा नॉर्थ ईस्ट में पहाड़ों पर कहीं भी, चाइना, मंगोल, जापान, कोरिया, ये जो पूरी है इसको बोलते हैं येलो रेस या मंगोलॉइड रेस। निग्रोइड जो अफ्रीका वाला है, जिसमें त्वचा होती है काली, गर्मी से होती है, जहाँ बहुत गर्मी होती है बाल भी जल के घुंघराले हो जाते हैं, बाल जालीदार हो जाते हैं, गोल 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 ऐसे, क्योंकि वो गर्मी इतनी ज़्यादा है, धुआं निकलता रहता है। बिल्ट तगड़ी होती है और रेजिस्टेंस पावर बहुत ज़्यादा होती है। ये लोग निग्रोइड हैं। निग्रोइड तो प्रकृति के प्रभाव से या पता नहीं किस वजह से इतना पीछे हैं कि शायद वो कभी कंपटीशन दे नहीं पाएंगे वाइट्स को। और वाइट्स के मन में ये भाव हमेशा रहता है कि हम तो दुनिया की तोप हैं, डर लगता है केवल इस चीज से कि एक दिन ये येलो आबादी हमें पीछे कर देगी। और येलो पॉपुलेशन का प्रतीक है चीन, तो चीन को लेकर इनका ठीक ठाक खौफ रहता है। जी, हम लोग मिक्सचर हैं।
हम लोग दुनिया के बहुत सारे लोग इनमें से किसी एक में नहीं आते हैं। भारत में छह ग्रुप माने जाते हैं, उन छह में से एक भी एग्जैक्टली ये नहीं है। जैसे अगर आप अंडमान में जाएंगे तो निग्रोइड के नज़दीक का मामला मिल जाएगा, लेकिन एग्जैक्ट निग्रोइड वहां भी नहीं मिलते हैं। तो हम लोग बहुत मिक्सचर्स हैं हम लोग। तो इसने क्या किया, इसको पता था कि चीन के लोगों को अमेरिकी लोग पसंद नहीं करते, इस वजह से तो इसने दो साल तक इनको घुमाया। कितनी जगह ले गया? दो सौ पचास जगह लेके गया, पूरे अमेरिका में हर राज्य में घुमाता रहा, अलग-अलग जगह घुमाया। एग्जैक्ट संख्या चाहिए तो एक सौ चौरासी और छियासठ, एक सौ चौरासी रेस्टोरेंट्स, छियासठ होटल्स या मोटेल्स। मोटेल्स होते हैं जहाँ अपना वाहन लेके जाते हैं, वहीं टिक जाते हैं कुछ दिनों के लिए, फिर आगे निकल गए। जहाँ रुकते भी हैं, रेस्टोरेंट जहाँ केवल खाना खाते हैं। कुल ढाई सौ जगह गया। ढाई सौ में से एक जगह ऐसा हुआ कि होटल या रेस्टोरेंट के मालिक ने कहा कि ना भाई, चाइना के लोगों को नहीं देंगे, भगाओ यहाँ से, भगाओ। बाकी दो सौ उनचास जगह इनको भोजन मिला, रहने को भी मिला। और इसने उन सबको स्टडी किया कि बिहेवियर कैसा था वहां के स्टाफ का, मालिक का, तो पाया कि बहुत कम अपवाद छोड़कर अधिकांश मामलों में एवरेज प्लस बिहेवियर था। यानी एवरेज जो बिहेवियर उनका होता है ना लोकल कस्टमर से, उनसे बेहतर बिहेवियर इनके साथ हुआ। तो बड़ा सरप्राइजिंग था कि अमेरिका के लोग चाइनीज लोगों से नफरत करते हैं, किंतु बिहेवियर ऐसा कर रहे हैं। फिर इसने क्या किया, वापस आने के बाद इन सब होटल्स और रेस्टोरेंट्स के मालिकों को चिट्ठी लिखी सर्वे करने के लिए। और सर्वे ये था कि भाई हम एक कंपनी चलाते हैं और हमारे पास चाइनीज खूब टूरिस्ट आते हैं, हम चाहते हैं कि उनको लेके आएं और आपके यहाँ ठहराएं ताकि आपका बिजनेस बढ़े, हमारा बिजनेस बढ़े, तो क्या आप हमारे साथ पार्टनरशिप करना चाहते हैं? पार्टनरशिप का मतलब सिर्फ इतना कि हम इनको लेके आएंगे, आपके यहाँ रखेंगे और एक रेट फिक्स कर लेते हैं ताकि कुछ हमें बच जाए, कुछ आपको बच जाए। इससे होटल का फायदा था, नुकसान था? इसमें फायदा था, रेस्टोरेंट से फायदा था, कस्टमर्स मिल रहे हैं। और अमेरिकन कल्चर जानी जाती है, सबसे ज्यादा महत्व देती है पैसे को, नंबर एक पर पैसा है वहां। ढाई सौ में से एक सौ अट्ठाईस ने जवाब दिया, एक सौ बाईस का जवाब ही नहीं आया। और एक सौ अट्ठाईस में से बानवे परसेंट ने कहा नहीं, हम चाइनीज लोगों को एंटरटेन नहीं करते हैं या नहीं करेंगे। क्या रोचक बात है। जिन लोगों ने चाइनीज कपल को ठीक से एंटरटेन किया, एबव एवरेज बिहेवियर शो किया, उनमें से बानवे परसेंट का जवाब था कि नहीं, हम चाइनीज लोगों को अपने यहाँ नहीं चाहते। इसका मतलब उनका एटीट्यूड है कि चाइना के लोग नहीं चाहिए। और जब चाइना के लोग चले गए तो बिहेवियर कैसा किया? एवरेज से खराब या उससे भी अच्छा? उससे भी अच्छा। इसके बेस पे लापियर ने कहा कि इस रिसर्च से कम से कम ये तो साबित हो ही जाता है कि एटीट्यूड और बिहेवियर के बीच में कोई सीधा लिंक नहीं है।